तमाम राजनीतिक पार्टियां अब घेर रही हैं सरकार को। बोला संघ प्रमुख mohan bhagwat ने कि सबका डी एन ए एक, लिंचिंग करने वाले हिंदुत्व के दुश्मन। और ओवैसी जी कह रहे हैं कि हिंदुत्व के नाम पर रेडिकलाइजेशन, कट्टर हो गए हैं हिंदू।
देखिए अंजना जी, आपने कहा ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज भारतीय जनता पार्टी और सरकार को घेर रही हैं। ये हमें कब नहीं घेर रही थी? जब हम सरकार में थे नहीं तब भी आर एस एस को घेर रही थी। आज हम सरकार में हैं तो दो हज़ार चौदह से हर दिन हमें घेरने की कोशिश कर रही है, मगर हम भी जानते हैं कि हमें घेर नहीं पाएंगे क्योंकि जनता हमारे साथ है। उत्तर प्रदेश के पंचायत के चुनावों के नतीजे देखे ना हमने, पिछहत्तर में से सड़सठ सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली है, तो जनता का आशीर्वाद हमें प्राप्त है। दूसरी बात है, आदरणीय mohan bhagwat जी ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि लिंचिंग नहीं होनी चाहिए, जो लिंचिंग करता है वो उचित नहीं है। हमारे कॉमन पूर्वज हैं, हमारे जो पूर्वज थे वो एक ही थे, चालीस हजार वर्षों का ये धाती है और हमारे डी एन ए एक है, हम सब भारतीय हैं। इसमें क्या खराब बात कह दी? बिल्कुल सही बात कही। देखिए, तुष्टिकरण वर्सेस सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये फर्क आपको जानना होगा। ये जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे ये ओवैसी जी की पार्टी हो और चाहे कांग्रेस पार्टी हो, ये सारा केवल और केवल तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। इनका अर्थ होता है केवल किस प्रकार से अपीजमेंट करना, मुसलमानों की बात करना, करना भी कुछ नहीं मुसलमानों के लिए, उनकी उन्नति भी ना करना, उनका विकास भी ना करना, केवल तुष्टिकरण की बात करना। जहां तक रेडिकलाइजेशन, कट्टरपंथी हिंदू बनते जा रहे हैं, ये जो ओवैसी जी ने कहा है, मुझे तो आश्चर्य होता है। जब आतंकवादी आतंक करता है, उसके बाद यही तमाम लोग कहते हैं कि ना ना ना, ये आतंकवादी का कोई धर्म नहीं है, आतंकवादी को धर्म से मत जोड़ो, ये कोई इस्लाम से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये तो बिना धर्म वाला आतंकवादी था। मगर बाकी समय हिंदुत्व, हिंदू कट्टर हो गया। मतलब अगर हम गलती से कह दें कि इस्लाम में कट्टरपंथी आ गया, मैं नहीं कह रहा हूं, मगर कोई गलती से कह भी दे अगर, तो कहेंगे ना ये तो आतंकवादी किसी का कोई धर्म नहीं होता है, ये तो ऐसे ही आतंकवादी बन गए हैं, इनका कोई लेना देना नहीं है इस्लाम से। बाकी हिंदुओं के ऊपर इस प्रकार का व्यभिचार, इस प्रकार का आक्रमण, ये कहना कि सारे हिंदू आज हिंदुस्तान के वो कट्टरपंथ हो गए हैं, वो रेडिकलाइज हो गए हैं, मुझे लगता है इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग केवल तुष्टिकरण और एक तरफा सेक्युलरिज्म को दर्शाता है।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है। वारिस पठान साहब, आपके लिए शॉर्ट फॉर्म कर रही हूं, जे एस आर जिसे आप कहते हैं, जय श्री राम भी बोले तो आपको परहेज, परेशानी हो जाती है। अगर वो कहें कि सबका डी एन ए एक है तब भी आप परेशान हो जाते हैं। संघ प्रमुख की वाहवाही करने बैठे हैं आज, उन्होंने कहा है कि लिंचिंग जो करते हैं वो हिंदुत्व के खिलाफ है।
देखिए अंजना जी, mohan bhagwat साहब ने कहा कि जो लोग लिंचिंग करते हैं वो हिंदुत्व के खिलाफ है, तो मैं कुछ सवाल करना चाहता हूं संघ परिवार के संचालक से कि ये जो आज लोगों के दिलों में जो इतनी नफरत, कट्टरता पैदा हुई है, ये तो हिंदुत्व की आइडियोलॉजी है।
हम्म
आरएसएस और हिंदुत्व ने इतना नफरत पैदा कर दिया है कि उन लोगों को ये नहीं पता होता कि ये गाय है या भैंस है, बस उनको सिर्फ इतना सा लग जाता है कि ये आदमी का नाम अब्दुल है या जुनेद है या पहलू खान है, तो सबके सब आ जाते हैं, उसको मार डालते हैं। इतना ही नहीं होता, जब इनके कातिल को अरेस्ट किया जाता है और जब जमानत पे बाहर आते हैं तो बीजेपी के यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जाते हैं, उनको हार पहनाया जाता है, उनको मिठाई खिलाई जाती है।
आ रही हूं, पूरा कर लें।
उसके बाद वही बात नहीं रुकती है अंजना जी, जब ये लोगों को डेथ हो गई एक्यूज की, तो उसको हिंदुस्तान के हमारे तिरंगे में लपेटकर उसको एक बनाया जाता है मार्टर कि भाई आपने अच्छा काम किया, जाकर के जाके आप मुसलमान को मार दिया सबने मिलकर। तो क्या ये हिंदुत्व की जो कट्टर आइडियोलॉजी है उसका क्या वो आंसर नहीं है? अभी मैं आपको बताता हूं, आंकड़े बताते हैं अंजना जी कि अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट एक सौ सत्रह गौ रक्षक रिलेटेड इंसिडेंट वायलेंस हुए हमारे देश में दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार उन्नीस के बीच में, जिसमें चौरासी परसेंट जो हुआ है मुसलमानों का हुआ है, काउ रिलेटेड अटैक है वो, और चौदह परसेंट जो हुआ है दलितों का हुआ है।
हम्म हाँ,
तो किसने किया ये? यही जो मानसिकता है, जो कट्टरता, जो नफरत इनके दिलों में भरी हुई है, यही भाजपा और ये आरएसएस के गोडसे की जो आइडियोलॉजी, ये इसी का नतीजा है कि आज इनको कुछ दिखता नहीं। आप देखिए, महापंचायत होता है मेवात के अंदर हरियाणा में, वहां पर इनका एक नेता खड़ा होता है और बोलता है कि क्या उनको मुसलमानों को मर्डर करने का अधिकार नहीं?
आ रही हूं आ रही हूं हाँ
पचास हजार आदमी के बीच में उसको रिवॉर्ड करते हैं, कैसा? उसको प्रवक्ता बना दिया जाता है। परसों की बात है, पटौड़ी के अंदर एक वापस महापंचायत होती है, वहां पर ये इनका जो गया था जामिया के अंदर गन चलाने के लिए, वो खड़ा होके बोलता है कि मुसलमान की जो औरतें हैं इनको किडनैप किया जाए और इनके साथ ये किया जाए। तो तब कहां जाती है भाजपा? तब संबित पात्रा क्यों इस बात का खंडन नहीं करते? क्यों mohan bhagwat साहब इस बात का खंडन नहीं करते?
संबित जी
और ये आराम से घूमते क्योंकि इनके साथ बीजेपी का सरकार का समर्थन और सपोर्ट है, इस वजह से ये आराम से घूम रहे हैं।
चलिए ठीक है, मैं जवाब दे दूं। चलिए।
देखिए, कथनी और करनी में बहुत फर्क है।
ठीक है, एक तरफा बातें करके, ठीक है ठीक है, आप नफरत की आग पहले फैलाते हैं और फिर उसके बाद से ग्रैंड स्टैंडिंग करते हैं कहते हुए कि डी एन ए एक है और संघ प्रमुख जी सही कह रहे हैं।
mohan bhagwat ने कहा है कि उनकी कथनी और करनी में बहुत फर्क है।